आई आज हम बनाने जाने हैं कप चावल दोड है ये कँफ प्रिशन गावमिल्क लें तो और आप चाहें तो फुल क्रीम भी ले सकते हैं और इसमें हम डालेंगे एद करेंगे ग्लस पानी और इसको हम गैस चेस बिला करके गैस में चड़ा देंगे यह हमारा दूर बॉइल उने में इसको टाइन लगए उसके बाद आप इसको थोड़ी देर के लिए भिगो कर रख दीजिए तो पानी में और इसको थोड़ी दूर लगए जब तक हमारे दूर में एक बॉइल आएगा यह हमने चाब़ भिगो कर दीए अब अब अपना दूर देख लेते हैं इसको बॉइल आने में तो पर टाइम लगए इसलिए हम चलते हैं हम कुछ मेवे तयार कर लेते हैं कि में डा देखे हमारा दूर दूर बॉइल ने लगए एक बॉइल आ गया है अब में जो चाबल रख दिये थे विभो करके वह पानी में तब दिया है और हम इसको इसमें डाल देंगी यह हमने कुछ यह द्राइफ फूट लिया है जिसमें कि मैंने काजू लिया है और अदम दिया है अमरकाना के इसमें आपके बाद जो फी डायफूट्स हैं वो फारे आप तावक्रेश में अब हम इसको थोड़ा थोड़ा ताइम लगिलेगा भड़ना हमें इसको तो हम इसको डीविशन चलाते रहेंगे थोड़ी थोड़ी दीविशन में गास को पाख देंगे जिसके यह अच्छे तरीके से पक सके और इसमें हम टेट के थोड़ा सा एक चुट की नमक डाल देंगे खीर में आप कभी भी खीर बनाएं कोई भी खीर बनाए तो उसमें चुट की नमक ज़रूर डाले अब इसमें चीनी नहीं डालें जब तक यह पक जाती है जब यह पक जाएगी और इसका कलरर एकदम चेंज हो जाएगा यह लो उसमें चीनी डालें तक एक बार हमारी खीर रेडी है और इसको बिच बिच में चलाते जरूर है जिससे कि यह जल ना जाए निए लगी नहीं इसमें चाबल जोड़ेते हैं और इसमें हम डाल देंगे बन बाउल चीनी और इसको थोड़ा सब्सक्राइस को फूल कर देंगे और एक बॉल आने दर इसको में चलाएंगे जिसके हमारी चीनी बूल जाए बहुत हो जाएंगे देखिए हमारी खीर कलर चेंज हो गया है यह देखिए आप लाइचीन तोड़के और आव देंगे इससे हमारी कीर में अच्छी से खुश्कू आ जाए हमारी की रेडी है हम गेस प्लेम को बन कर देंगे जाएंगे झाल झाल